हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे Asthma की और हम जानेंगे Homeopathy में ऐसी कौन सी दवाई है जो कि Asthma के लिए यूज़ की जाती है और बहुत अच्छा इफेक्ट करती है। तो यहाँ पे हमने सिम्टम wise medicine ली है। जिस सिम्टम से आपकी medicine मिलती है आपको वही medicine लेनी है क्योंकि आपको उससे ही आराम मिलेगा। तो स्टार्ट करते हैं। पहली medicine है Arsenic Album। इसके सिम्टम है chilly patient worse after taking cold drinks और बीइंग एंग्री, यानी कि ऐसे पेशेंट जिन्हें कि ठंड जल्दी लग जाती है और उन्हें कोल्ड ड्रिंक पीने से या फिर गुस्सा आने के बाद उनकी कंप्लेन बढ़ जाती है, एनजाइटी, रेस्टलेसनेस, और वे उन्हें काफ़ी घबराहट होती है और बेचैनी होती है एंड उनमें अनक्वेंचेबल थर्स्ट पाई जाती है, यानी कि वो थोड़ी थोड़ी देर बाद एक ही घुट पानी पीते हैं। तो ऐसे पेशेंट को Arsenic Album medicine लेने से काफ़ी फ़ायदा होता है। इसके बाद है Spongia Tosta medicine। इस medicine के सिम्टम है dry cough, extreme dryness of all the all air passes, यानी कि ऐसे पेशेंट में काफ़ी Dry cough पाया जाता है, यानी कि उन्हें सूखी खांसी होती है और उनके सभी एयर पासेस काफ़ी सूखे होते हैं और उन्हें गर्म ड्रिंक से आराम मिलता है। तो ऐसे पेशेंट को Spongia Tosta medicine लेने से काफ़ी फ़ायदा होता है। इसके बाद है एंटिम टार्ट। ये एक medicine है और इसके symptoms हैं asthma with excessive rattling cough, cough is loose, rattling and the lungs feel full of mucus, mucus from the lungs is raised with much difficulty and suffocation on lying down, यानी कि ऐसे पेशेंट जिन्हें कि काफ़ी मात्रा में खांसी होती है और उनका जो कफ होता है वो काफ़ी लूज़ होता है और उनके सीने से गड़गड़ की आवाज़ आती है और उन्हें बलगम को बाहर निकालने में काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है और लेटते समय उन्हें काफ़ी सफोकेशन होता है। तो ऐसे पेशेंट को एंटिम टार्ट medicine लेने से काफ़ी फ़ायदा होता है। इसके बाद है कार्बोवेज। इस medicine के symptoms हैं asthma with acidity and flatulence, यानी कि ऐसे पेशेंट जिन्हें Asthma हो और साथ में उन्हें एसिड बनता हो और साथ में गैस पास होती हो। Patient problem increase when goes from warm place to cold place, और ऐसे पेशेंट की प्रॉब्लम बढ़ जाती है जब वो गर्म स्थान से ठंडे स्थान पर जाता है। Frequent need to take deep breaths, और उसे लंबी लंबी सांस लेनी पड़ती है। तो ऐसे पेशेंट को कार्बोवेज medicine लेने से काफ़ी आराम होता है। एंड इसकी पेटेंट medicine है आर फोर्टी थ्री। तो यदि आपको बताई गई सभी medicine में से कोई medicine समझ में नहीं आती है या फिर आपको अपने सिम्टम नहीं दिखते हैं तो आप आर फोर्टी थ्री medicine ले सकते हैं जो कि रेकवेक कंपनी की आती है। आपको इसकी दस से पंद्रह बूंद सुबह दोपहर शाम लेनी है, इससे आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। तो यहाँ पे हमने बात करी है Asthma की ऐसी medicine की जो कि Homeopathy में यूज़ की जाती है और बहुत अच्छा रिजल्ट देती है। धन्यवाद।